दोस्तों, आज हम बनाएंगे instant mawa, जो सिर्फ 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। जब भी हम कुछ स्वीट बनाते हैं तो हमें मावे की ज़रूरत होती है और मार्केट से मावा खरीदते समय हमें एक ही डर होता है कि मावा असली है या नकली। इसीलिए आज मैं आपको घर पर instant mawa बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी बता रही हूँ, जिससे आप झटपट घर पर मावा बनाकर तैयार कर सकते हैं। एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट दूध में डालकर सिर्फ 10 मिनट में बनाए मार्केट से अच्छा और फ्रेश मावा, और उस सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स का नाम है मिल्क पाउडर। वैसे तो दूध को पकाकर मावा बनता है जिसमें काफ़ी समय लग जाता है, लेकिन आज हम आपको मिल्क पाउडर से मावा बनाना बताएंगे जो सिर्फ 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं instant mawa. Instant mawa बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता है, चलिए आपको दिखाते हैं। मिल्क पाउडर 1 कप, दूध आधा कप, घी 1 टीस्पून। मिल्क पाउडर से आप जब भी मावा बनाएं तो दूध हम मिल्क पाउडर से आधी क्वांटिटी का लेंगे, यानी 1 कप मिल्क पाउडर है तो आधा कप दूध लेंगे। स्लो आंच पर एक कढ़ाई रख लें और अब हम इसमें दूध डाल देंगे और अब हम दूध में घी डाल लेंगे। घी और दूध दोनों को चलाते हुए अच्छे से मिला लें जब तक कि घी दूध में अच्छे से ना मिल जाए। ये देखिए, हमारा घी दूध में अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसमें मिल्क पाउडर डाल देंगे। मिल्क पाउडर डालकर चलाते हुए अच्छे से मिला लें ताकि इसमें कोई गुठली या लम्स ना पड़े। स्लो आंच पर इसे लगातार चलाते हुए पका लें जब तक कि अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। ध्यान रहे, चम्मच इसमें लगातार चलाना है वरना दूध नीचे तले में लग जाएगा। मुझे इसे पकाते हुए 3 से 4 मिनट हो गए हैं। ये देखिए, हमारा दूध कितना गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, हमारे मावे ने पैन छोड़ना शुरू कर दिया है। अभी इसे मैं 1 मिनट और पकाऊंगी। ये देखिए, हमारा मावा बनकर तैयार है। मुझे इसे बनाने में 10 मिनट का समय लगा है। गैस को बंद कर दें और इसे एक प्लेट में निकाल लें। ठंडा होने के बाद आप चाहें तो इसका पेड़ा बनाकर रख सकती हैं या इसका रोल बनाकर रख लें, या फिर इसकी एक बोल बना लें जिससे रखने में भी आसानी होगी और ये देखने में भी अच्छा लगेगा। आप इसे जैसे भी यूज़ करना चाहें वैसे आप इसे इस्तेमाल कर सकती हैं। आप इसे काट कर इस्तेमाल करना चाहें तो काट कर भी इस्तेमाल कर सकती हैं, नहीं तो आप इसे कद्दूकस करके भी इस्तेमाल कर सकती हैं। इसका स्वाद एकदम मार्केट में मिलने वाले मावे की तरह होता है। आप अगर इस मावे को मिठाई बनाने में इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर चीनी कम डालें।